हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। आज मैं बहुत ही हेल्दी सा रोज़ाना खाई जाने वाली जो ब्रेकफास्ट होते हैं या लंच होता है वो बना रही हूँ, क्योंकि रोज़ रोज़ हम बहुत सारे मसाले नहीं खा सकते हैं, तो इसलिए बहुत सिंपल सा खाना रेसिपी लेके आई हूँ आप लोगों के लिए। चलिए देखते हैं कि कैसे बनाना है। तो मैं तीन तरह की दालें ले ली हूँ, मूंग, मसूर, मलका, और तीनों को थोड़ा थोड़ा हम मिक्स कर लेंगे एक कटोरी में। तो इस तरह से आप तीनों जितना भी आपके घर में दाल बनता हो उस तरह से थोड़ा थोड़ा करके ले लें। अब मैंने पैन रख दिया गैस पे, अब मैं इसको रोस्ट कर लूँगी। गैस को लो करके हल्का सा रोस्ट करना होता है हमें। तो दाल को हल्का सा रोस्ट कर लें। उसके बाद प्रेशर कुकर में दाल को धो के रख दें। मुझे दो कटोरी दाल चाहिए दो लोगों के लिए, तो मैं इसमें तीन कटोरी पानी दूंगी, जो रेडी होने के बाद लगभग दो से ढाई कटोरी दाल बन के रेडी हो जाएगा। तो मैं तीन कटोरी पानी डाल देती हूँ। और इसमें हल्दी और नमक, हल्दी नमक डाल के प्रेशर कुकर को हम बंद कर देंगे। हमारे यहाँ ऐसे ही साद प्लेन दाल बनाई जाती है। तो अब हम इसको बंद करके गैस पे रख देंगे। दो तीन सीटी लगाएंगे, उसके बाद गैस को कम करके पाँच मिनट तक हम उसको पकने देंगे, ताकि दाल का पानी जो है वो अच्छे से पक के एक अच्छा सा फ्लेवर दाल में आ जाए। अब मैं एक प्याज ले ली हूँ बड़े साइज़ का, दो तीन आलू ले ली हूँ। तो प्याज को हम स्लाइस में काट लेंगे और आलू को टुकड़ों में, डाइस में छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। भिंडी को मैंने दो टुकड़े में काट लिए क्योंकि भिंडी बहुत छोटे छोटे थे। अगर नॉर्मल साइज़ के होते हैं तो फिर तीन टुकड़ों में भिंडी को काट लेते हैं। एक गैस पे पैन रख दिया मैंने और उसमें जीरा, हींग गर्म करके उसके बाद हम इसमें तेज़पत्ता दो और सरसों का तेल डाल देंगे। सरसों के तेल में ही सब्ज़ी स्वादिष्ट बनती है, इसलिए मैं हमेशा सरसों के तेल में ही सब्ज़ी बनाया करती हूँ। इससे सब्ज़ी का स्वाद बहुत ही अच्छा बनता है। जब हमारा तेल गर्म हो जाए फिर इसमें हम डाल देंगे प्याज। प्याज को हल्का सा चलाएंगे एक से दो बार, उसके बाद हम साथ में भिंडी डाल देंगे ताकि प्याज और भिंडी मेरा दोनों साथ में रोस्ट हो जाए, पक जाए अच्छे से। तो भिंडी डाल के गैस को हम थोड़ा सा हाई या मीडियम रख लेंगे, मीडियम या हाई कर लेंगे। अगर हाई पे जल रहा होगा तो फिर मीडियम कर लेंगे और इसको रोस्ट कर लेंगे। भिंडी प्याज जब हमारा रोस्ट हो जाएगा उसके बाद इसमें हम आलू डाल देंगे। हल्का हल्का सा ब्राउन करना है। जब हल्का हल्का भिंडी ब्राउन सा दिख जाएगा तो फिर हमारा मतलब वो सब्जी रोस्ट हो गया। उसके बाद हम आलू डाल देंगे। इधर मैं मसाले तैयार कर लेती हूँ। तो पाँच छः कलियाँ लहसुन, थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा जीरा और दो चम्मच धनिया, साबुत धनिया ले लेंगे। ये मसाले मैं हमेशा से फ्रेश कूटती हूँ तो इसलिए सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा बनता है। तो आप भी इस तरह से फ्रेश मसाले कूट के ही सब्जी बनाया करें।
तो अब मेरा भिंडी हो गया है, अब मैं इसमें आलू डाल दी। आलू को छील लिए थे, कच्चे आलू को छील के काट के डाल दिए मैंने। अब इसको हल्का सा हम चलाएँगे, एक मिनट चलाएँगे, उसके बाद हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो मैंने मसाले डाल दिए, साथ में हम सॉल्ट भी डाल देंगे, उसके बाद इसको चला लेंगे। मसाला हमारा जब अच्छे से कुक हो जाएगा, मसाला को हम अच्छे से भुनेंगे। जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा, फिर इसमें ग्रेवी लगा के इसको हम ढक देंगे। आलू को कुक होने तक, भिंडी तो कुक ही रहता है, भिंडी को क्या कुक करना है, तो आलू को कुक होने तक आपको सब्जी को पका लेना है और फिर गैस को बंद कर देना है। तो मेरा दाल बन चुका है, सब्जी भी बन गया है, लगभग ऑलमोस्ट डन है। बस मैं ढक देती हूँ, दो मिनट और लगेगा मुझे और मेरा सब्जी रेडी हो जाएगा। इस तरह से अगर आप एक साथ में बनाएंगे तो आपका रोटी, सब्जी, दाल और एक कोई चटनी थर्टी मिनट में रेडी हो जाएगा और बिल्कुल फ्रेश फ्रेश खाना मिलेगा आपको। तो इस तरह से आप फ्रेश खाना बनाया करें और बहुत ही कम मसालों से बनाएं, क्योंकि हमेशा मसाला हम नहीं खा सकते इतना ज़्यादा, तो हमें कम मसालों के साथ ही खाना बनाना चाहिए रोज़ाना में। तो इस तरह से आप खाना बनाएं, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है इस तरह का खाना और खाने में भी बहुत मज़ा आता है क्योंकि फ्रेश बना होता है। तो अब मेरा सब्जी बिल्कुल बनने ही वाला है, तो अब मैं फटाक से आटा लगाऊंगी। तो आटा लगा के फिर मैं रोटियां सेक लूँगी, आटा लगा के रोटियां सेक लेंगे हम। अब मैं एक टिश्यू ले लूँगी और तवा पे घी लगा के उसको अच्छे से कुक कर लेंगे ताकि हमारा रोटी जले नहीं। और फिर हमारा रोटी जो भी हम बनाएंगे बिल्कुल फूली फूली रोटियां बनेंगी, तवा से बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। और मैं हमेशा आयरन के तवा ही इस्तेमाल करती हूँ। तो खाना बनाने में सिर्फ खाना बनाना इम्पॉर्टेंट नहीं होता है, जो आप कुकवेयर इस्तेमाल करते हो वो भी इम्पॉर्टेंट होते हैं। तो आप हमेशा आयरन का तवा इस्तेमाल करें और जो बर्तन वगैरह है वो भी नॉन स्टिक नहीं इस्तेमाल करें, कम से कम इस्तेमाल करें नॉन स्टिक को, अपने किचन से उसको दूर ही रखें। तो इस तरह से मेरा खाना बन के रेडी हो गया है। तो आलू भिंडी की सब्ज़ी बिल्कुल फ्रेश मसालों से कुटा हुआ, दाल और रोटी, पतला सा दाल बनाते हैं। हमारे यहाँ पतला दाल बनाया जाता है, रोज़ हम गाढ़ी दाल नहीं खाते हैं क्योंकि हम सब्जी और चटनी वगैरह के साथ ही खाते हैं, इसलिए दाल हम थोड़ी सी पतली रखते हैं। तो पतला सा दाल बना है मेरा।
दाल का पानी बोल सकते हैं इसको तो ये बहुत ही हेल्दी होता है। जब हम छोटे थे तो बच्चों, डॉक्टर भी बोलते थे बच्चों को दाल का पानी पिलाओ, दाल का पानी पिलाओ तो उस तरह से ही दाल होता है हमारा। और दाल में मैंने लहसुन, जीरा, तेज़पत्ता और लाल मिर्च से तड़का लगाया है घी के साथ। तो ये जो लहसुन वाली दाल है, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो आप एक बार लहसुन को छील के बारीक बारीक काट के तड़का लगाइए जीरा के साथ, बहुत ही स्वादिष्ट दाल बनती है इस तरह से। तो आप इस तरह से भी दाल में जो तड़का लगाते हैं उसको चेंज करते रहें। तो हर दिन आपको एक नए तरह का दाल मिलेगा खाने के लिए। तो अब मैं प्लेट लगा लेती हूँ, बहुत ही हेल्दी सा लंच ब्रेकफास्ट जो भी बोलेंगे, इसको ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं। तो जो भी बोलिए तो वो एक अच्छा सा हेल्दी सा लंच ब्रेकफास्ट रेडी है आपका। और आप इसको चाहे तो लंच में ऑफ़िस ले जाएँ और चाहे तो घर में खाएँ। मेरे घर में तो हिमांशु जी एक या दो रोटी खा जाके चल ले और खाते हैं, बाकी फिर लंच में मैं यही पैक कर देती हूँ। तो लंच में भी वो यही खा लेते हैं और मैं भी लंच में यही खा लेती हूँ। और साथ में मैं एक फ्रेश सा और हेल्दी सा चटनी बना लूँगी। तो मैं तीसी को रख दी थी भीगने के लिए। Flaxseed को मैंने पाँच मिनट पहले रख दिए थे पानी में। अब मैं इसमें एक हरी मिर्च और एक टुकड़ा प्याज काट के बिल्कुल चॉप बारीक कर करके इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं तीसी। और फिर हम इसमें एक टुकड़ा नींबू निचोड़ देंगे और नमक डाल देंगे थोड़ा सा। और बस हमारा चटनी बिल्कुल फ्रेश फ्रेश चटनी बन के रेडी हो गया। तो इस तरह से तीसी ki Chatney. तो आप देख सकते हैं कि कितना हेल्दी एंड ब्रेकफास्ट जो बना है, हेल्दी, बिल्कुल हेल्दी और स्वादिष्ट जिसको बोलते हैं। स्वादिष्ट तो ये है ही और गर्मा गर्म होता है तो इसलिए बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और मसाले बहुत ही कम होते हैं इस तरह के खाने में। तो मैं रोज़ाना इसी तरह से लंच ब्रेकफास्ट बनाती हूँ और सब्ज़ी चेंज होता रहता है, हमारा दालें चेंज होती रहती है, चटनी भी चेंज होता रहता है। तो इस तरह से हमारे यहाँ लंच और ब्रेकफास्ट जो भी बोल सकते बनता है। इसके बाद आप फ्रूट खाएँ तो आप इस ब्रेकफास्ट के बाद अगर आप फ्रूट्स खाते हैं तो आप हेल्दी रहेंगे ही रहेंगे, क्योंकि आपने एक अच्छा सा हेल्दी सा ब्रेकफास्ट किया है। उसके बाद आप फ्रूट्स वगैरह ले रहे हैं, जो भी एग वगैरह ले रहे हैं, तो ये हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा है। तो आप इस तरह से एक हेल्दी रूटीन फॉलो करें। तो हिमांशु जी को सब्ज़ी बहुत ही पसंद आया है, उनको इस तरह से फ्रेश खाना बहुत ही पसंद है और हम हर हर किसी को इस तरह से पसंद होता है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, आपको इस तरह के वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.